Hey guys, welcome back to Study Medium channel. जो लोग bsc nursing entrance exam और Paramedical Entrance Exam का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग पढ़ रहे हैं Biology और Biology में जितने भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस उसको मैं इस सीरीज में कलेक्ट कर चुका हूँ। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और प्रीवियस पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा।
पहला क्वेश्चन है, एड्स फैलता है ऑप्शन ए हाथ मिलाने से, ऑप्शन बी शारीरिक संपर्क से, ऑप्शन सी कीटों से एंड ऑप्शन डी श्वास संपर्क से। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शारीरिक संपर्क से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा की स्रावी कोशिकाओं में कौन सा सहजीवी शैवाल मिलता है? Option A Euchlorella, option B Spirogyra, option C Ulothrix and option D Nostoc. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए यूक्लोरेला। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुत्ते के काटने से जिस विष के द्वारा घात रोग उत्पन्न होता है कहलाता है? Option A mumps, option B चेचक, ऑप्शन सी पीलिया एंड ऑप्शन डी हाइड्रोफोबिया। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option D hydrophobia. Next question है, डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का प्रयोग किया जाता है? Option A Acetobacter, option B Aspergillus, option C Saccharomyces and option D Penicillium. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सैक्रोमाइसेज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफ्लाटॉक्सिन है ऑप्शन ए सांपों का विष, ऑप्शन बी कवक द्वारा उत्पन्न विष, option C antibiotic and option D जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न विष। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कवक द्वारा उत्पन्न विष को एफ्लाटॉक्सिन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन सा एक कवक एवं उच्च पादप की जड़ों के बीच उपयोगी कार्यात्मक संबंध को दर्शाता है? Option A coralloid, option B जैव उर्वरक, option C mycorrhiza and option D जड़ लाइकेन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी माइकोराइजा। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइकेन जिन दो वर्गों के पौधे में मिलकर बनता है वो है ऑप्शन ए शैवाल और ब्रायोफाइटा, ऑप्शन बी कवक और फर्न, ऑप्शन सी कवक और शैवाल एंड ऑप्शन डी जीवाणु और विषाणु। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कवक और शैवाल। ठीक है, कवक और शैवाल मिलकर ये लाइकेन बनते हैं और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन खाने योग्य कवक है? Option A Penicillium, option B Mucor, option C Rhizopus and option D Agaricus. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी एगेरिकस, ये खाने योग्य कवक है। Very important question. Next है, लाइकेन सूचक होते हैं ऑप्शन ए जल प्रदूषण का, ऑप्शन बी वायु प्रदूषण का, ऑप्शन सी मृदा प्रदूषण का एंड ऑप्शन डी विकिरण प्रदूषण का। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वायु प्रदूषण के ये सूचक होते हैं और उसमें भी स्पेशली एसओ टू का। ठीक है, तो एसओ टू के प्रदूषण का सूचक होते हैं लाइकेन। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से ये भी पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से गले में लाल सदन रोग उत्पन्न होता है ऑप्शन ए जीवाणुओं द्वारा, ऑप्शन बी निमेटोड द्वारा, ऑप्शन सी कवक द्वारा एंड ऑप्शन डी विषाणुओं के द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कवक के द्वारा ये होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से पीलिया में दुष्प्रभावित होता है ऑप्शन ए आमाशय, ऑप्शन बी छोटी आंत, ऑप्शन सी यकृत एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यकृत, ठीक है, पीलिया में यकृत दुष्प्रभावित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की अत्यधिक मात्रा में उपस्थिति को रोग विज्ञान की भाषा में क्या कहा जाता है? Option A anoxia, option B septicaemia, option C anaemia and option D leukaemia. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option D leukaemia. Very important question. इसमें क्या होता है, डब्ल्यूबीसी की जो संख्या होती है वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है, और इसी को ल्यूकेमिया कहा जाता है और इसको ब्लड कैंसर भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स समूह से संबंधित नहीं है? Very important question. Option A riboflavin, option B thiamine, option C pyridoxine and option D retinol. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रेटिनल। ये बी कॉम्प्लेक्स में नहीं आते, बाकी ये तीनों बी कॉम्प्लेक्स में आते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित अनुवांशिक रोगों में कौन यौन संबंधित है? Option A haemophilia, option B Tay Sachs व्याधि, option C cystic fibrosis and option D hypertension. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हीमोफीलिया, ठीक है, ये एक यौन संबंधित रोग है, मतलब जेनेटिक रोग है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ प्रारंभ होती है? ऑप्शन ए मलाशय, ऑप्शन बी पक्वाशय, ऑप्शन सी मुख एंड ऑप्शन डी आमाशय। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मुख, ठीक है, मुंह से ही शुरू हो जाती है पाचन की प्रक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन से लेप्रोसी बेसिलस का आविष्कार किया था? ऑप्शन ए कोच ने, ऑप्शन बी हार्वे ने, ऑप्शन सी फ्लेमिंग ने एंड ऑप्शन डी हैंसन ने। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हैंसन ने, ठीक है, लेप्रोसी बेसिलस का आविष्कार हैंसन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन से अनुवांशिकी किससे संबंधित है? ऑप्शन ए रक्तचाप से, ऑप्शन बी अनुवांशिकता से, ऑप्शन सी श्वसन तंत्र से एंड ऑप्शन डी पाचन तंत्र से। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनुवांशिकता से। ये अनुवांशिकी जो संबंधित होती है ये अनुवांशिकता से ही होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहा जाता है? Option A torpidology, option B teleology, option C demography and option D geography. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी डेमोग्राफी। ये जनसंख्या का अध्ययन जो होती है उसको डेमोग्राफी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से मोलस्का समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन कहलाता है? Option A conchology, option B ecology, option C malacology and option D porology. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कॉन्कोलॉजी, ठीक है। मोलस्का समुदाय के जितने भी जंतु होते हैं उनके जो कवच होते हैं उनका अगर अध्ययन किया जाए तो इसको कॉन्कोलॉजी कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है? Option A neurology, option B serology, option C oncology and option D organology. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ऑन्कोलॉजी, ठीक है। कैंसर संबंधी रोग का अध्ययन अगर किया जाए तो उसको ऑन्कोलॉजी बोला जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट।
वीडियो यहीं तक रहेगा। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ऐसे ही मजेदार वीडियो पाने के लिए। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।